हाँ हाँ बच्चे, मुझे पता है दिसंबर 2023 एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ 70 डेज हैं और आपसे पढ़ाई नहीं हो रही है। आपका यही क्वेश्चन है कि सर मेरे को नहीं पता कि बाकी लोग कैसे 10 से 12 घंटे एक दिन में पढ़ लेते हैं, मेरे से तो 5 से 6 घंटे भी पढ़ाई नहीं हो रही है। तो इसी क्वेश्चन का जवाब देने आया हूं मैं आज की वीडियो में कि how to study 12 hours a day. तो आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या क्या पॉइंट्स को फॉलो करना है जिसके तहत आप 10 से 12 घंटे बड़े आराम से मस्त मोला तरीके से पढ़ाई भी करेंगे और आउटपुट भी निकलेगा। तो चलिए बिना वेस्ट करे टाइम आज की वीडियो को चालू करते हैं, how to study 12 hours a day. देखो इसके लिए ना सबसे पहले जैसे मैंने आपको बता दिया, इतना आसान नहीं है 12 घंटे पढ़ाई करना, आपको फुल फोकस के साथ सारी को सारी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा। अब वो कौन से पॉइंट्स हैं जिनको हमें फोकस करना पड़ेगा, तो चलिए देखते हैं। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको ये हिदायत दूंगा कि जो जो पॉइंट्स बताए जाए ना, इन्हों नोट डाउन कर, जरूर करना। अब बच्चे क्या करते हैं, बच्चे सबसे पूछते हैं सर सवेरे उठ के पढ़ें कि रात को पढ़ें? बेटा जैसी आपकी बॉडी क्लॉक है ना वैसे पढ़ो। अगर आपको सवेरे उठ के पढ़ने का शौक है आप सवेरे उठ के पढ़ो, अगर आपको रात को लेट पढ़ाई करने का शौक है आप वैसे करो, उसमें कोई भी चेंज करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आखिरी का टाइम है, इस समय बॉडी क्लॉक चेंज करोगे फंस सकते हो, अटक सकते हो, दिक्कत दे सकती है चीज़ें। आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना, आप जब सुटेबल हो आप तब पढ़ाई करो, ठीक है जी। बट सबसे पहले आपको क्या करना है, आप जब भी उठते हैं सवेरे, फॉर एग्जाम्पल आप 5 बजे उठ रहे हैं, 6 बजे उठ रहे हैं, उठने के बाद फ्रेश फ्रेश हो लिए, उसके बाद at least give yourself at least 40 to 45 minutes. बच्चे क्या करते हैं, उठे, मुंह धोया और सीधा पढ़ना चालू। बेटा 15 मिनट 20 मिनट आधा घंटा, इसके बाद आएगी दोबारा नींद और तुम जाओगे सो। ऐसा नहीं करना, अपने आप को 40 से 45 मिनट दो ताकि बॉडी अपने तरीके से काम कर सके, ठीक है ना। अब इस 40 से 45 मिनट को बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना है। नॉन नेगोशिएबल चीजें बता रहा हूँ, जो जो बता रहा हूँ फॉलो करोगे तभी 10 से 12 घंटे पढ़ाई कर पाओगे। अपने आप को 40 से 45 मिनट देने का मतलब ये नहीं है कि उठ के फोन चलाना है, अपने आप को 40 से 45 मिनट देना है, फोन को दूर रखना है सबसे पहली बात। दूसरी बात, यहां पर 15 से 20 मिनट आपको करनी है exercise, stretching, running, whatever you want to do. 15 से 20 मिनट यहाँ पर आपको करनी है सबसे पहले उठ के एक्सरसाइज, फ्रेश होने के बाद 15 से 20 मिनट एक्सरसाइज करनी है और उसके बाद 15 से 20 मिनट देनी है मेडिटेशन को। अगर आप ये कर रहे हैं तभी आप एक दिन में 10 से 12 घंटे विदाउट एनी प्रेशर पढ़ाई कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। मेरे को पता है आखिरी का टाइम है, इस समय कितना प्रेशर होता है। उस प्रेशर को अगर चाहते हो कि वो रिलीज हो जाए और 10 से 12 घंटे में आराम से पढ़ पाऊँ, तो उसके लिए जरूरी है 15 टू 20 मिनट, 25 मिनट जितना भी आप चाहते हैं एक्सरसाइज को दीजिए और 15 से 20 मिनट मिनिमम मेडिटेशन को दीजिए। उसके बाद पढ़ाई करेंगे तो बिलीव मी, फॉर एग्जाम्पल 5 बजे उठे, 6 बजे तक ये सारी चीज़ें करके आप फ्री हो गए, 6 बजे पढ़ने बैठे, 6 बजे से लेकर 9 बजे तक, 10 बजे तक आप इतना पढ़ाई कर लेंगे ना जितना शायद कोई बच्चा 8 घंटे में आप उतना आउटपुट निकाल रहा होगा। तो आपको सबसे पहले ये चीज़ करनी है, आप जब भी उठ रहे हैं 5 बजे 6 बजे, आपको ये करना है, सबसे पहले 40 से 45 मिनट अपने आप को देने हैं, शरीर को दिए, दिमाग को दिए, उसके बाद पढ़ाई करेंगे।
उसके बाद अब बच्चे क्या करते हैं, बच्चे जंग लड़ने चले जाते हैं बिना टारगेट सेट करे। मतलब अरे यार आपको नहीं पता आपको किसको घायल करना है, किसको ध्वस्त करना है, और उसके बाद आप लड़ाई कर रहे हो क्या आप जीत पाओगे? नहीं जीत पाओगे। तो आपको कल क्या पढ़ना है ये आज डिसाइड होना चाहिए। जो कल पढ़ना है उसके लिए आज रात को सोच के सोना है कि कल मेरे को क्या पढ़ना है, कल मेरे को किसको हराना है, ठीक है जी। तो सेट योर टारगेट। जब आप सो रहे हैं उससे पहले ही आप अपने अगले दिन का टारगेट सेट कर लीजिए। टारगेट ये नहीं कि तीन महीने का सेट करना है, ठीक है, आप महीने भर का, बीस दिन का बना सकते हैं, बट आपको रेगुलर बेसिस पे उनको टारगेट को रिवाइज करना है और टारगेट को क्या करना है, डेली बेसिस पे बनाना है। कल क्या पढ़ना है वो आज डिसाइड होना चाहिए। इसके आगे जब भी टारगेट लिखें, रात को सोने से पहले एक कॉपी बना लीजिए, वहाँ पर टारगेट लिखिए और उसके आगे एक लाइन लिख दीजिए, जब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो इससे अंदर से एनर्जी आएगी और आप कर पाएंगे। टारगेट लिखोगे तो बढ़िया रहेगा, सिर्फ सोच के सोओगे तो फिर दोबारा सोचने में टाइम लगाओगे। बच्चे क्या करते हैं, सवेरे उठ के सोचते हैं कि आज क्या पढ़ना है, तो उससे क्या होता है, यहाँ पर पैंतालीस मिनट देने के बाद एक घंटा और लग जाता है सोचने में कि आज क्या पढ़ना है। कभी दिल कहेगा अकाउंट्स पढ़, दिमाग कहेगा नहीं नहीं मैथ्स वीक है मैथ्स पढ़। तो ऐसा नहीं करना, रात को सोच के सोना है, ठीक है ना। तो सवेरे का एक घंटा वहाँ पर बचा लोगे आप। अब बेसिकली सबसे पहले हम ये सोचें कि हमें करना क्या क्या है। तो आपको पता है दस से बारह घंटे पढ़ाई करनी है, हमें मेनली ना अपनी पढ़ाई के अंदर क्या क्या करना होता है। देखो mainly what you have to do इस कंसेप्ट, आपको कंसेप्ट समझना है सबसे पहली बात, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, टेस्ट देना है, रिवीजन करनी है। मेनली यही चार, चार चीज़ करनी होती है आपको पढ़ाई के अंदर, तो आपको भी यही करनी है। अब देखो आपको क्या करना है। अब कई बार बच्चे क्या करते हैं कि ना वो दस से बारह घंटे सिर्फ कंसेप्ट पढ़ने में लग जाते हैं कि आज मैं ना पूरा का पूरा अकाउंट्स का ये वाला चैप्टर करना है और एक लॉ का चैप्टर पढ़ना है। बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। या फिर आप कई बार बच्चे क्या करते हैं, चलो आज मैं मैथ्स की पूरे दिन प्रैक्टिस करूंगा, ठीक है जी, या फिर आज मैं सिर्फ टेस्ट टेस्ट दूंगा, या फिर सिर्फ आज मैं रिवीजन करूंगा। ऐसा कुछ नहीं करना है। आपको क्या करना है, तीन पार्ट्स हैं आपके, एक कंसेप्ट, एक प्रैक्टिस प्लस टेस्ट, एक रिवीजन। आपको यहाँ पर अपलाना, अप्लाई करना है फोर्टी फोर्टी ट्वेंटी रूल। यानी कि मैं अब अगर बारह घंटे पढ़ रहा हूँ तो फोर्टी परसेंट टाइम मेरा जाएगा कंसेप्ट को, फोर्टी परसेंट टाइम जाएगा मेरा क्वेश्चन प्रैक्टिस और टेस्ट को, और ट्वेंटी परसेंट टाइम जाएगा रिवीजन को। It is the best way to utilize your day fully. अगर आप पूरे दिन को अच्छे से यूटिलाइज करना चाहते हैं तो आपको करना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि बारह के बारह घंटे कंसेप्ट पढ़ रहे हो, बारह घंटे कंसेप्ट पढ़ोगे, मुश्किल से मुश्किल पाँच घंटे का, छः घंटे का कंसेप्ट आपके दिमाग में रिटेन होगा, बाकी छः घंटे का उड़ जाएगा, सात घंटे का उड़ जाएगा। तो चाहते हो छः घंटे वेस्ट ना करना और सही तरीके से एफिशिएंटली पढ़ाई करना, तो फोर्टी फोर्टी ट्वेंटी रूल अपना लो। फोर्टी परसेंट टाइम कंसेप्ट को, forty percent time question practice plus test को, और ट्वेंटी परसेंट टाइम रिवीजन को। अब बच्चे दूसरी चीज़ पूछते हैं, सर हमें ना ये नहीं समझ आता एक दिन में सब, सारे सब्जेक्ट कैसे करें। बेटा एक दिन में सारे सब्जेक्ट करने ही नहीं होते, आपको फॉलो करनी होती है two subject a day strategy. Two subject a day strategy का मतलब एक दिन में सिर्फ और सिर्फ दो सब्जेक्ट। कई बार बच्चे कहते हैं सर हम वीक डेज पे कर रहे हैं, वीकेंड पे अलग कर रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं करना, बच्चे नहीं हो तुम।
बेटा एक दिन में दो सब्जेक्ट करोगे ना, कुछ कंप्लीट होते हुए दिखेगा। आज अकाउंट्स और लॉ कर रहा हूँ तो अकाउंट्स में एक चैप्टर कुछ दिखेगा मेरे को कंप्लीट होता हुआ कि यार कल कंप्लीट हो जाएगा या आज ही कंप्लीट हो गया, छोटा चैप्टर होगा तो। लॉ के अंदर कुछ दिखेगा, कुछ करा है, वरना क्या होगा, बच्चे कहते हैं आधा घंटा लॉ पढ़ा, एक घंटा अकाउंट्स पढ़ा, दो घंटे मैथ्स पढ़ी। अरे आधा घंटा पता भी नहीं चलेगा सब्जेक्ट कब चालू हुआ कब खत्म हो गया। तो ऐसा नहीं कर रहा, आपको एक दिन में दो सब्जेक्ट पढ़ने हैं, साढ़े चार से पाँच घंटे देने हैं पर सब्जेक्ट। अगर एक दिन में दो सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो साढ़े चार से पाँच घंटे एक सब्जेक्ट को दोगे, साढ़े चार घंटे दे रहे हो तो दो सब्जेक्ट मिला के नाइन आवर्स हो गए और तीन घंटे दिए रिवीजन को, तो ट्वेंटी परसेंट टाइम वहाँ चला गया। नाइन आवर्स की आपने स्टडी कर ली। अब नाइन आवर्स की स्टडी को बांटना कैसे है? फॉर एग्जाम्पल आज मैंने रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर करा था, कंसेप्ट मेरे खत्म हो गए, कल मेरे को रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के क्या करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, टेस्ट देना, तो वो यहाँ आ गया। फॉर एग्जाम्पल लॉ के अंदर मेरे को कोई कंसेप्ट पढ़ना है तो वो यहाँ आ गया, इस तरीके से। या फिर फॉर एग्जाम्पल मेरे को दोनों सब्जेक्ट में कंसेप्ट भी पढ़ने हैं और क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करनी है, तो दो से ढाई घंटे में क्वेश्चन आपने कंसेप्ट पढ़ा उस चैप्टर का, दो से ढाई घंटे उस चैप्टर के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, ऐसे करना है। फोर्टी फोर्टी ट्वेंटी रूल का भी ध्यान रखना है, साथ ही साथ टू सब्जेक्ट डे स्ट्रेटजी का भी ध्यान रखना है, ठीक है जी, ताकि आप एफिशिएंटली पढ़ पाएँ। दस से बारह घंटे ना बहुत सारे बच्चे आपको देखेंगे कि ये पढ़ रहे हैं, बट दस से बारह घंटे एफिशिएंटली ना बहुत कम लोग पढ़ पाते हैं। उसके लिए ज़रूरी है कि आप सही स्ट्रेटजी के साथ सारी की सारी चीज़ें करें। इसके अलावा मैंने जैसे बताया क्वेश्चन प्रैक्टिस और टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। प्रैक्टिस आपको आईसीए मॉड्यूल के क्वेश्चंस करने हैं, डिफरेंट रिफ्रेशर्स को उठाने की कोई भी जरूरत नहीं है, या फिर अगर आपके पास परफेक्ट प्रैक्टिस बुक है तो वो भी ले सकते हैं। सेल्फ स्टडी स्टूडेंट के लिए हमारी सेल्फ स्टडी किट बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, अगर आपने अभी तक नहीं ली है तो सेल्फ स्टडी किट ले सकते हैं आप, ठीक है जी। ये वाली चीज़ समझ आ गई, टू सब्जेक्ट डे स्टडी समझ आ गई। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बता दिया regular one test is necessary, एक दिन एक टेस्ट के इक्वल होना चाहिए अब आपका। रोज एक टेस्ट दोगे तभी बात बनेगी, रोज एक टेस्ट दोगे तभी बात बनेगी। और उसके अलावा रिविजन इज नेसेसरी. आपको पता है हमारे दिमाग में हम जितना पढ़ते हैं उतना ज़्यादा निकलता रहता है। तो चाहे मैं यहाँ पर साढ़े चार के चार घंटे पढ़ लूँ, बट तीन घंटे दो घंटे मेरे को रिवाइज नहीं करूँगा तब तक मेरी बात नहीं बनने वाली है। अगर आपने वो छः छः घंटे पढ़ लिया और आपने रिवीजन नहीं करी तो बिलीव मी बेटा, इससे अच्छा था कि आप छः घंटे पढ़ लेते, कुछ फ़ायदा नहीं था, और बाकी दो तीन घंटे आप रिवाइज कर लेते। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि आपने पढ़ा है वो निकलना है, वापसी रिटेन करने के लिए आपको चीज़ों को बार बार रिवाइज करना पड़ेगा, रेगुलर टाइम रिवाइज करना पड़ेगा। सत्तर दिन है, यहाँ पर टाइम वेस्ट करने का बिल्कुल भी समय नहीं है, तो चीज़ों को अच्छे से दिमाग में बिठा लो। इसके अलावा बच्चे कहते हैं सर ये सारी चीज़ें ठीक है, अब नींद बहुत आ रही है। बेटा नींद इसलिए आ रही है कि दस से बारह घंटे पढ़ाई कर रहे हो आप, पढ़ाई कर रहे हो, बट बीच बीच में क्या हो रहा है, कभी नूडल्स खा लिए, कभी आपने कोका कोला पी ली, कभी बर्गर खा लिया, कभी चिप्स खा लिए, तो ये सारे के सारे ना जंक फूड है, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होते हैं, नींद बहुत ज़्यादा आती है, उसकी वजह से आप दस से बारह घंटे कभी ना फोकस होकर नहीं पढ़ाई कर पाते। आखिरी का टाइम है, इसलिए मैं कहूँगा अब तीन महीने के लिए, ढाई महीने के लिए इस समय जंक फूड को जितना हो सके कम कर दो, खत्म कर दो, बिल्कुल मत खाओ, बिल्कुल जितना ज़्यादा हो सके फ्रेश फूड खाओ, हेल्दी फूड खाओ। हेल्दी फूड के अंदर फ्रेश फूड का मतलब क्या है, आप vegetables, fruits, fresh fruits, fresh vegetable खाओ, नींद कम आएगी, नींद कम आएगी, ऑटोमेटिकली आपकी नींद कम आएगी, तो आप ज़्यादा अच्छे से पढ़ पाएंगे, ठीक है जी। इन पॉइंट्स को ध्यान में रख लिया। अब मैंने आपको बताया था टेस्ट कैसे देना है और रिवीजन कैसे करनी है, ये भी बताऊंगा। टेस्ट के लिए आपको पता है इंडिया की best test series, all India channel test series हम लेके आए हैं अब थ्री पॉइंट जीरो। तो आपकी वेबसाइट पे अवेलेबल है W W W dot e scholars dot in. इसके अलावा अगर आपको नहीं मिल रही है तो आप triple eight triple eight zero four zero two पे आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। और ये टेस्ट सीरीज के अंदर एनरोल हुई है, इसके अंदर एक नवंबर से लेके पंद्रह दिसंबर तक रेगुलर एक टेस्ट लिया जाएगा शाम को आठ बजे। टॉपिक वाइज टेस्ट है और वाले क्वेश्चंस पिकअप करे गए हैं जो आईसीएआई के अंदर फेवरेट क्वेश्चंस हैं। तो इस टेस्ट सीरीज को जरूर लीजिए, इस टेस्ट सीरीज का भरपूर फायदा उठाइए, मात्र छः सात सौ रुपये की है। उसके अलावा आप रिवीजन के लिए, बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है कि रिवीजन कैसे करें, तो रिवीजन के लिए बेटा perfect revision book, India's best selling book आपकी लॉन्च हो चुकी है CA Foundation दिसंबर 2023 के लिए परफेक्ट रिवीजन बुक। इस बार की परफेक्ट रिवीजन बुक में नया क्या है, इस बार की परफेक्ट रिवीजन बुक में रिविजनरी नोट के साथ आपको मिलते हैं प्रायोरिटी क्वेश्चन, कि हर एक चैप्टर के प्रायोरिटी क्वेश्चन। अगर मैंने वो रिविजनरी नोट्स पढ़ने के बाद उस चैप्टर के वो प्रायोरिटी क्वेश्चन कर लिए तो मेरा पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज हो गया, सारे के सारे जो भी कंसेप्ट थे उस उन क्वेश्चन में कवर हो गए। तो क्वेश्चन भी मात्र तीन से चार क्वेश्चन, तीन से चार पांच क्वेश्चन के अंदर पूरे का पूरे चैप्टर के सारे के सारे कंसेप्ट कवर हो जाते हैं। पेपर से डेढ़ दिन पहले मेरे को सिर्फ यही क्वेश्चन करने हैं, यही नोट्स पढ़ने हैं और कुछ नहीं करना, मोर देन इनफ है और कुछ नहीं। For revision you can refer perfect revision book and यहाँ से आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों की इंक्वायरी के लिए आप triple eight triple eight zero four zero two पे कनेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। बाकी मैं आपको यही कहना चाहूँगा, क्या एक कहावत याद आ रही है बेटा, जिसने कहा कल दिन गया टल, जिसने कहा परसों बीत गए बरसों, और जिसने कहा आज उसने किया राज। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आज ही अभी अपनी कॉपी में नोट डाउन करिए, इसे इंप्लीमेंट करिए, और साथ ही साथ ये टेस्ट सीरीज और perfect revision book, it is the must necessary material for your CA foundation दिसंबर 2023। तो इनसे पढ़ना चालू करिए अभी की अभी, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं वाली सोच लेके। उम्मीद करता हूं आपकी मेरी बातें समझ आई होंगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much.